Hello everyone, welcoming you all in this video study material Today once again I am here for discussing about the vector form of the gravitational force तो आज हम लोग यह जानेंगे कि हम लोग gravitational force को vector form में कैसे लिख सकते हैं हम सभी जानते हैं कि force एक vector quantity है एक vector quantity यानि कि उसके पास एक direction भी है और magnitude है तो आज हम लोग उसके Vector Analysis के बारे में जानेंगे हम लोग जानते हैं कि Newton's Sir के हिसाब से यह जो वर्ड है वो थ्री डैमेंशनल है तो थ्री डैमेंशनल कहने का मतलब कि यहाँ पर किसी भी पर्टिकल को रिपर्जेंट करने के लिए हमें तीन नंबर्स की जर्ग पढ़ती है कि एकक्स एक्सिस के लॉंग लैंथ-ई-चेंग आच के लॉंग हाइट और जैट एक्सिस ज्योंग हमारा विपड़् यानि कि यह यह एक्सिस एक्सपिस और यह हमारा जैट एक्सिस तो सपु provoc कि हमें किसी भी पर्टिकल एको अगर denote करना है तो हमें टीन numbers की जोग पढ़ेगी x-axis में जितना length तक होगा वो x1 suppose y-axis में जितना होगा वो y1 यह height होगया और z-axis में जितना होगा वो z1 यानि यह width होगया तो उसी तरह अगर कोई दूसरा vertical है b तो इसके लिए भी हमारे पास x2, y2 और z2 होगा x2, y2 और z2 तो अगर हम लोग इन तीनों को यह तीनों जो है यह position तो अगर हम लोग इन तीनों को यूज़ करके position vector find करे तो हमें इन तीनों का vector sum करना पड़ेगा यानि कि अगर हम लोग o a और o b यह find करें तो o a वेक्टर जो है o a जो हमारा position vector है वो x1 i cap plus y1 j cap plus z1 a cap जहां पर i, j और k x axis, y axis और z axis के long unit vectors हैं उसी तरह o b जो है o b vector वो x2 i cap plus y2 j cap plus z2 k cap अब अगर इस a point पर यह जो point mass रखा हुआ है इसका mass अगर m1 है और इस b point पर जो mass रखा हुआ है इसका mass अगर m2 है तो इन दोनों के बीच जो force लगेगा उसे हम लोग कैसे लिखने है force तो suppose कि हम लोग पहले यह लिखना चाहते हैं कि force on m2 due to m1 क्या बोला मैंने force on m2 due to m1 यानि दूसरे object पे पहले object के द्वारा कितना force लगाया गया तो हमने जासा कि scalar form में इसका formula लिखा था कि force is equals to g m1 m2 by r square तो अब इन दोनों के बीच जो distance है वो क्या है अगर यह जो position है o a इसे हम लोग r1 vector माने और यह जो position है o b इसे हम लोग r2 vector माने और r1 vector माने यानि o b हमारा r2 vector है और o a हमारा r1 vector है तो a और b के बीच जो distance होगा वो यह होगा a और b के बीच जो distance होगा वो यह होगा a b तो यह जो r2 vector है इसका direction इधर है और r1 vector का direction इधर है अब यहाँ पर हमने force में क्या लिखा है force on 2 due to 1 यानि यह m1 m2 पर कितना force लगा रहा है यानि कि यहाँ पर जो distance हम लोग लिखेंगे वो r1 2 vector लिखेंगे यानि 1 से 2 की तरफ जाते सब है यह direction यह क्या है r12 अगर मैं इस a b का direction इस opposite sign में दूँ तो वो क्या हो जाएगा r21 हो जाएगा और अगर इस direction में है तो r12 क्योंकि 1 से 2 की तरफ हम लोग आ रहे हैं पहला object m1 जो है वो m2 पर force लगा रहे हैं तो हम लोग 1 से 2 की तरफ आ रहे हैं इसलिए यह direction r12 अगर हम लोग यहाँ पर force on 1 due to 2 की बात करें तो यह जो r12 वेक्टर होगा वो उधर की जाएगा उधर की और जाएगा यानि force on 1 due to 2 m2, m1 पर force लगा रहा है तो यहाँ पर क्या हो रहा है अभी जो present situation है उसमें क्या हो रहा है m2 पर force लगा रहा है कौन? m1 यानि की r12 यह हुआ हमारा position vector तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे r12 vector के magnitude का square अब हम लोग यहाँ पर इसके एक unit vector लिखेंगे यानि इस vector का direction लिखेंगे तो यह जो force है f21 यह force किदर है? कौन force लगा रहा है? m1 लगा रहा है किस पर लगा रहा है? m2 पर लगा रहा है तो होगा क्या कि यह m2 जो है वो attract होगा किदर? m1 की तरफ यानि जो force होगा वो इस position का direction इधर और object attract हो रहा है इधर position का direction इस side और object attract हो रहा है उस side यानि कि हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे? minus r12 cap यानि यह जो r12 vector है यह जो r12 vector है इस पे अगर हम लोग एक position vector unit vector माने या इस के along अगर हम लोग एक unit vector माने जिसका magnitude 1 है तो यह उसके reverse direction में होगा अब जैसे कि मैंने आपको पहले बता था कि यह r12 vector इस side है अगर हम लोग r21 vector ले r21 vector ले तो यह इस side होगा यानि ठीक इसके opposite होगा यानि कि r21 vector क्या होगा minus of r12 vector तो उसी तरीके से r21 vector का जो unit अगर r21 vector के along अगर कोई unit vector ले वो r12 vector के along एक unit vector के opposite होगा तो अब अगर इस चीज़ इस form में हम लोग आगे बढ़ें तो f vector 21 को हम लोग g m1 m2 by r12 के mod का square r cap 21 लेख सकते हैं अब हम लोग जानते हैं कि जो unit vector होता है कोई भी unit vector है तो उसका formula क्या है r vector divided by its magnitude तो अगर इस formula को use करें हम लोग इस equation में तो हमें क्या मिलेगा f vector 21 is equal to gm1 m2 by r12 के square और यहां पर इसके जगह पर हम लोग यह formula यूज करें तो हमें r21 अगर सपोज यह formula यूज करें तो यहां भी 21 और यहां भी 21 तो यह वाली चीज़ हम लोग यहां पर उतार देंगी यानि r vector 21 by r vector 21 का mod तो यह हमें क्या मिल जाएगा यह हमें मिल जाएगा gm1 m2 यह दोरों एक दूसरे से multiply होगा तो r12 का power cube और यह r vector 21 तो यह हो गया हमारा f force on 2 due to 1 का equation अब हम लोग find करेंगे force on 1 due to 2 अब हम लोग देखिंगे force on object 1 due to object 2 तो यहां पर gm1 m2 by r12 के mod का square minus r12 unit vector इसे हम लोग gm1 m2 by यहां पर square होगा r12 vector का cube और यहां पर इसे r21 vector यह हम लोग लिख सकते हैं जैसे हमने पिछले equation को दिखा था तो अब हम लोग यहां से यह conclude करेंगे यह equation 2 और जो पहला वाला f21 का equation था वह equation 1 तो हम लोग यहां से यह conclude करेंगे कि f12 vector जो होगा वह minus of f21 vector होगा यानि कि दोनों की magnitude सेव रहेगी पस direction उल्टा रहेगा तो यह तो बात हो गई कि अगर हमारे पास 2 point masses हैं तो अब अगर हमारे पास number of point masses हैं तो हमें force of gravitation कैसे find करना है तो suppose कि हमारे पास एक system है जिसमें की 4 point masses हैं और हमें क्या करना है कि एक किसी particular point mass पर बांकी के 3 point masses से force उस पर कितना force exert कर रहे हैं gravitational force यह find करना है तो हम लोग इसे solve करने के लिए principle of superposition का follow करेंगे principle of superposition हमें यह बताता है कि पहले suppose जैसे कि मैंने बताया कि 4 object का एक system है तो suppose कि 4 object पर हमें force निकालना है पहले 3 object से तो हम लोग पहले यह find करेंगे कि पहला जो object है वो 4 object पर कितना force लगा रहा है यानि F1 फिर दूसरा जो object है वो उस पर कितना force लगा रहा है फिर तीसरा जो object है वो उस पर कितना force लगा रहा है इन तीनों को अलग अलग हम लोग find करेंगे फिर तीनों के vector sum में तीनों को vector sum कर देंगे यही कहता है principle of superposition तो उस तरीके से हम लोग इसे solve कर सकते हैं तो आप हम लोग यह देखेंगे एक example के दोरा कि इसे हम लोग कैसे solve कर सकते हैं तो यह है हमारा problem, यह एक system है जिसमें four point masses है A, B, C और P, सब में equal mass है, mass M हमें point P पर A, B और C से force निकाल ला है कि यह तीनों उस पर कितना force लगा रहे हैं तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि हमें principle of superposition यूज करना है यानि पहले हमें point P पर point A के द्वारा कितना force exert हुआ वो निकालना है फिर point P पर point B के द्वारा कितना force लगाया गया point P पर point C के द्वारा कितना force लगाया गया यह इन तीनों को individually find करके तीनों का vector sum करना है तो सबसे पहले A और P के बीच जो distance है और P और C के बीच जो distance है तो यह perpendicular है B और P के बीच का distance D है A और B और B और C के बीच का distance D है तो यह 90 degree है यह D यह D तो Pythagoras theorem से यह root 2D तो हम लोग सबसे पहले find करेंगे कि force on point P due to D तो अगर इस point को हम लोग अपना origin मालें और यह हमारा x-axis और यह हमारा y-axis क्योंकि हमें कोई भी calculations कोई भी measurement करने के लिए एक frame of reference की जुरत पढ़ेगी तो यह हमारा frame of reference यह x-axis यह y-axis अब हमें निकालना है कि point P पे point B के दवारा कितना force लगाया गया तो G mass सारे points पे same है mass M है तो M square B और P के बीट जो distance है वो B है तो B square और यह y-axis के long है यह y-axis के long जो unit vector होता है वो J cap होता है तो यह J cap यह equation 1 अब P पे A के दवारा कितना force लगाया गया तो यह G M square by 2 B square root under 2 D का अगर whole square करें तो root under 2 के square 2 और D square तो D square अब यहाँ पर जो हमारा force है वो इस direction में है यह इसकी तरफ attract हो रहा है तो यहाँ पर अगर हम लोग अपना projection तोड़ें तो projection जो तूटेगा वो i cap sin 45 i cap sin 45 x axis के लोग और y axis के लोग यह x axis के लोग sin 45 और y axis के लोग cos 45 तो प्लस j cap cos 45 अब F vector on P due to C तो G M square by 2 D square तो यह वाला है यह वाल लाइन force का direction इदर यह इस object को अपनी तरफ attract करेगा तो यहाँ पर जो projection तूटेगा वो ऐसे यानि कि minus x axis की तरफ तूट रहा है तो minus i cap sin 45 यह जो angle है यह 45 इसलिए है क्योंकि यह अगर 90 और यह वाला side यह वाला side equal तो यह 45 और यह भी 45 इसलिए यहां sin 45 सारे जगा पर है और उसके बाद अगर यह इधर तूटा sin 45 नहीं sorry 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 x axis के लॉग cos 45 और y axis के लॉग sin 45 तो x axis के लॉग cos 45 और यहां पर j cap sin 45 तो यह equation 2 यह equation 3 अब अगर इन बीनों को हम लोग add करें तो हमें अपना total force on p due to a,b,c मिल रहेगा तो यहां पर देख सकते हैं gm square 2d square i cos 45 और gm square 2d square minus i cos 45 तो यह minus और यह plus एक दूसर से cancel out हो गया तो अगर इसे हम लोग solve करें अगर हम लोग in तीनों को अगर add करना है और और यह j sin 45 sin 45 का value 1 by root 2 तो यहां पर क्या बचा जे जे कैप 2 root 2 फिर यहां पर भी यह वाले turn cancel यहां पर आते हैं प्लस जे कैप 2 root 2 तो यह हो गया gm square by d square j cap j cap j cap 2 root 2 plus 2 by 2 root 2 j cap यह हो गया हमारा final answer अब यहां पर यह कैसे आया तो हमारा LCM यहां पर 2 root 2 multiply हुआ तो जे 2 root 2 जे हमने निकाल लिया और यह जे यह जे मिलके 2 जे हमारा common है तो हमारे पास जो f total आया वह यह है gm square by d square 2 root 2 plus 2 by 2 root 2 j cap तो उमीद है कि आपको यह video जो की gravitational force in vector form के उपर था समझाया होगा अगर आपको कोई भी problem है numericals को solve करने में तो आप उन numericals को comment कर सकते है या फिर मुझे mail कर सकते है मेरी email id descriptions पे है at last with the end of this video thanks for watching this video with the message of universal brotherhood love and peace thank you